Hello students, welcome again to learn with Ditiman. तो हम कर रहे हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर नंबर थर्ड। तो पंचायत व्यवस्था जो है वो हमारी चल रही है, जिसमें हमने लास्ट वीडियो जो किया था उसमें एक क्वेश्चन था, देखिए पंचायत समिति सदस्य एवं उप जिला प्रमुख अपना त्याग पत्र किसे देते हैं? तो आंसर जो था वो अधूरा था, वहां लिखा था जिला प्रमुख को। देखिए पंचायत समिति के जो सदस्य हैं वो अपना त्याग पत्र देंगे प्रधान को, ठीक है, और उप जिला प्रमुख अपना त्याग पत्र देगा जिला प्रमुख को। याद रखिएगा कि पंचायत समिति सदस्य या उप प्रधान अपना त्याग पत्र देंगे प्रधान को, और जिला परिषद के सदस्य और उप जिला प्रमुख अपना त्याग पत्र देंगे जिला प्रमुख को। तो ये आप करेक्ट कर लीजिएगा। चलिए उसके बाद जो क्वेश्चन है वो आज हम स्टार्ट करते हैं। तो आज का क्वेश्चन, क्वेश्चन 26, एक पंचायत के भंग होने के कितने माह के अंदर नया चुनाव कराया जाएगा? एक पंचायत यदि भंग हो जाती है तो उसके कितने महीने के अंदर नए चुनाव करा लिए जाएंगे? तो इसका आंसर है छह माह। नेक्स्ट है क्वेश्चन 27, त्रिस्तरीय संरचना का मध्यवर्ती सोपान क्या कहलाता है? हमने देखा था कि पंचायती राज व्यवस्था के अंदर हमने इसे तीन स्तरों में बांटा था। बलवंत राय समिति जो थी उसकी सिफारिश पर इसे लागू किया गया था। तो त्रिस्तरीय संरचना में यहाँ मध्यवर्ती सोपान पूछा है तो वह कौन सा है? पंचायत समिति। और यदि पूछा जाए कि तीसरे स्तर पर कौन सा है तो हमारा आंसर होगा जिला स्तर, और प्रथम स्तर पर ग्राम पंचायत। ठीक है, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला स्तर, इसीलिए मध्यवर्ती सोपान है पंचायत समिति। नेक्स्ट है क्वेश्चन 28, पंचायती राज संस्थाओं का निर्वाचन कौन करवाता है? अब निर्वाचन कौन करवाता है, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए पंचायती राज संस्थाओं का निर्वाचन कौन करवाता है, इसका आंसर है, याद रखिएगा, राज्य निर्वाचन आयोग। यह पंचायती राज संस्थाओं का निर्वाचन करवाता है। क्वेश्चन 29, पंचायत समिति किसके प्रति अपने कार्यों के लिए उत्तरदायी होती है? पंचायत समिति किसके प्रति अपने कार्यों के लिए जवाबदेही होती है? इसका आंसर है जिला परिषद। ठीक है, तो पंचायत समिति जिला परिषद के प्रति अपने कार्यों के लिए उत्तरदायी होती है। जिस तरीके से ग्राम पंचायत पंचायत समिति के लिए उत्तरदायी होती है, इसी तरीके से पंचायत समिति जिला परिषद के लिए उत्तरदायी होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी, अधिनियम के प्रावधान के अनुसार ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद अपने कार्य के लिए माह में कितनी बैठक आयोजित करता है? ठीक है, तो तीनों का ही अलग-अलग है कि कितने माह में कितनी बैठक होती है, उनको एक साथ ही यहाँ पर लिख दिया गया है ताकि आपको याद करने में आसानी होगी। देखिए, ग्राम पंचायत जो है वो पंद्रह दिन में एक बार बैठक का आयोजन करती है, पंचायत समिति एक माह में एक बार करती है और जिला परिषद तीन माह में एक बार करती है। ठीक है, इस तरीके से आपको याद रखना है। यदि पूछा जाए कि ग्राम पंचायत जो है वो है एक माह में कितनी बार करेगी बैठक का आयोजन, तो दो बार। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, पंचायत समिति की बैठक के लिए गणपूर्ति हेतु कितनी उपस्थिति होनी जरूरी है? पंचायत समिति की बैठक के लिए गणपूर्ति यानी कोरम हेतु कितनी उपस्थिति होनी जरूरी है? तो सदस्यों की कुल संख्या का एक तिहाई जो है वह बैठक में उपस्थित होना कंपलसरी होता है। कितना? एक तिहाई। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, पंचायत समिति द्वारा किए जाने वाले कार्यों का संकेत किस अनुसूची में है? पंचायत समिति द्वारा किए जाने वाले कार्यों का संकेत किस अनुसूची में है? इसका आंसर है अधिनियम की जो द्वितीय अनुसूची है उसमें पंचायत समिति द्वारा किए जाने वाले कार्यों का संकेत है। किसमें? अधिनियम की दूसरी अनुसूची में। राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की प्रथम अनुसूची में ग्राम पंचायत के साधारण कार्य कौन-कौन से हैं? यहाँ से प्रश्न इस तरीके का पूछा जाता है कि आपको चार कार्य जो है वो दे दिए जाते हैं, जिसमें तीन तो पंचायती राज के होंगे और चौथा जो होगा वो नगरीय स्वशासन का दे दिया जाएगा। तो इस तरीके से वहां पर आपको आंसर चूज करना होता है। तो इसके लिए जरूरी है कि हमें पता हो कि ग्राम पंचायत के जो साधारण कार्य होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। वार्षिक बजट तैयार करना, प्राकृतिक आपदा में सहायता और लोक संपत्ति के अतिक्रमण को हटाना, ये सभी किसके कार्य होते हैं? ग्राम पंचायत के साधारण कार्य होते हैं। ठीक है, साधारण कार्य होते हैं। क्या होते हैं? वार्षिक बजट तैयार करना, प्राकृतिक आपदा में सहायता और लोक संपत्ति के अतिक्रमण को हटाना। राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की प्रथम अनुसूची में अभी हमने ग्राम पंचायत के साधारण कार्य देखे, अब हमें देखने हैं प्रशासनिक कार्य। तो प्रशासनिक जो प्रशासन में जो कार्य होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं? जनगणना कराना, कृषि उपज उत्पादन वृद्धि कार्यक्रम, ग्रामीण विकास योजनाओं का क्रियान्वयन का विवरण, बेरोजगारी के आंकड़े, जन्म मृत्यु विवाह पंजीयन, पंचायत अभिलेख, कृषि उपज उत्पादन वृद्धि और कार्यक्रम। ठीक है, ये सभी प्रशासनिक कार्य होते हैं।
तो हमने देखा कि वार्षिक बजट तैयार करना, प्राकृतिक आपदा में सहायता और लोक संपत्ति के अतिक्रमण को हटाना, ये तो उसके साधारण कार्य थे ग्राम पंचायत के, ठीक है। और उसके बाद ये प्रश्न में पूछा गया है कि ग्राम पंचायत के जो प्रशासनिक कार्य हैं वह कौन-कौन से हैं। तो प्रशासनिक कार्य में देखा हमने जनगणना, कृषि उपज उत्पादन वृद्धि कार्यक्रम, ग्रामीण विकास योजनाओं का क्रियान्वयन का विवरण, बेरोजगारी के आंकड़े, जन्म मृत्यु विवाह पंजीयन कराना, पंचायत अभिलेख, कृषि उपज उत्पादन वृद्धि कार्यक्रम, ये सभी इसके प्रशासनिक कार्य होते हैं। क्वेश्चन थर्टी फाइव, पंच, अब हमने ग्राम पंचायत के देखे, नेक्स्ट है पंचायत समिति के मुख्य कार्य कौन से होते हैं। चलिए देखते हैं। वार्षिक बजट तैयार करना, ठीक है, यह वार्षिक बजट तैयार करना यह हमने ग्राम पंचायत में भी देखा था, और वार्षिक बजट तैयार करना यह भी पंचायत समिति का मुख्य कार्य होता है। सामाजिक न्याय के लिए योजनाएँ बनाना, भूमि सुधार, मृदा संरक्षण, लघु सिंचाई एवं पेयजल, गरीबी उन्मूलन, पशुपालन, सड़कें, बाजार, स्वास्थ्य, शिक्षा, ठीक है। तो ग्राम पंचायत से बड़े कार्य जो है वो पंचायत समिति के होते हैं। तो मुख्य कार्यों में वार्षिक बजट तैयार करना है, सामाजिक न्याय के लिए योजनाएँ, भूमि सुधार, मृदा संरक्षण, लघु सिंचाई एवं पेयजल, गरीबी उन्मूलन, पशुपालन, सड़कें, बाजार, स्वास्थ्य, शिक्षा, ये सभी किसके कार्य हैं? पंचायत समिति के कार्य हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी सिक्स, जिला परिषद का गठन किन सदस्यों से मिलकर होता है? जिला परिषद का गठन किन सदस्यों से मिलकर होता है? तो देखिए, निर्धारित प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचित सदस्य होते हैं, जिला परिषद क्षेत्र से निर्वाचित निर्वाचित लोकसभा विधानसभा के सदस्य, जिला सदस्य क्षेत्र से, ठीक है, जिला परिषद क्षेत्र से निर्वाचित जो लोकसभा विधानसभा के सदस्य, जिला सदस्य क्षेत्र से निर्वाचक के रूप में पंजीकृत राज्यसभा के सदस्य, जिला परिषद क्षेत्र की समस्त पंचायत समितियों के प्रधान, ठीक है। तो ये सभी किसके सदस्य होते हैं? जिला परिषद का जो गठन होता है वो इन सदस्यों से मिलकर होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी सेवन, राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की तृतीय अनुसूची के अनुसार जिला परिषद के कार्य कौन-कौन से होते हैं? तो अब हम जिला परिषद के कार्य देखेंगे। तो यहाँ पर जिले के आर्थिक विकास, सामाजिक न्याय के लिए योजनाएँ बनाना, कृषि का विकास, ठीक है, जिला स्तर पर, भू संरक्षण, ग्रामीण विद्युतीकरण को बढ़ावा देना, सामाजिक वानिकी के कार्यक्रमों के लिए भूमि विकास एवं वृक्षारोपण, घरेलू और कुटीर उद्योगों का विकास, एस सी एस टी पिछड़ा वर्ग के लिए शिक्षा, ये सभी कार्य जिला परिषद के होते हैं। तो ये सभी कार्य हमने पंचायत समिति में या ग्राम पंचायत में नहीं देखे थे। तो इसी तरीके से प्रश्न जो है वो पूछ लिया जाएगा।
ठीक है, कि एस सी एस टी और पिछड़ा वर्ग, इनके लिए शिक्षा जो है वह प्रमुख कार्य किसका है? ग्राम पंचायत का, पंचायत समिति का या जिला परिषद का? तब आपको वहाँ उत्तर देना होगा जिला परिषद का कार्य है। क्वेश्चन 38, पंचायती राज में महिलाओं का कितना आरक्षण देय है? पंचायती राज में महिलाओं को कितना आरक्षण देय है? तो जो कुल संख्या होती है उसका एक तिहाई आरक्षण किसका है? महिलाओं का पंचायती राज में। पंचायती राज में ओबीसी का आरक्षण देय है। भाई ओबीसी का आरक्षण कितना है? तो इनका आरक्षण है राज्य विधानमंडल की इच्छा पर, ठीक है, राज्य विधानमंडल की इच्छा पर है, क्योंकि यह तय नहीं है, उनकी इच्छा पर ही डिपेंड करता है कि वो पंचायती राज में ओबीसी को कितना आरक्षण देंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 41, राज्य वित्त आयोग का गठन किसके द्वारा किया जाता है? राज्य वित्त आयोग का गठन किसके द्वारा किया जाता है? इनका गठन राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। इसी तरीके से राज्य वित्त आयोग का किया जाता है और राज्य निर्वाचन आयोग का गठन जो है वह भी राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। राज्य वित्त आयोग का कार्य क्या होता है? अब क्या होता है भाई, फाइनेंस की बात हो रही है तो इसी से संबंधित कार्य होंगे इनके। स्थानीय संस्थाओं को कर राजस्व का बंटवारा करना और अनुदान की सिफारिश करना, यह राज्य वित्त आयोग का कार्य होता है। देखिए बहुत अच्छे से याद करना है, राज्य वित्त आयोग का कार्य क्या होता है? स्थानीय संस्थाएँ जो हैं वहां कर राजस्व का बंटवारा करना और अनुदान की सिफारिश करना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 43, राज्य वित्त आयोग का गठन किस अनुच्छेद में है? तो किस अनुच्छेद में है? 243 में, ठीक है, अनुच्छेद 243 के अंदर राज्य वित्त आयोग का गठन है और वह भी किसके अंदर? झ के अंदर, अनुच्छेद 243 झ के अंदर राज्य वित्त आयोग का गठन है। झ यानी या तो झ मिलेगा या फिर आपको ऑप्शन में मिलेगा आई, ठीक है, 243 आई। राज्य निर्वाचन आयोग का गठन किसके द्वारा किया जाता है? तो हमने अभी देखा राज्य वित्त आयोग का गठन राज्यपाल करते हैं, तो राज्य निर्वाचन आयोग का गठन भी कौन कर रहे हैं? राज्यपाल। नेक्स्ट है राज्य निर्वाचन आयोग का क्या कार्य होता है? तो देखिए आपसे ऑप्शन में जब पूछा जाएगा तो राज्य वित्त आयोग और राज्य निर्वाचन आयोग, यहाँ कंफ्यूजन होगा कि कार्य जो है वो कुछ कार्य निर्वाचन आयोग के दे दिए जाएँगे और कुछ वित्त आयोग के। तो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम आएगी, देखिए राज्य निर्वाचन आयोग का कार्य होता है केवल स्थानीय संस्थाओं के निर्वाचन का संचालन करना। स्थानीय संस्थाएँ वही पंचायती राज संस्थाएँ जो हैं, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद, तो इनका निर्वाचन का कार्य कौन कर रहा है? राज्य निर्वाचन आयोग कर रहा है। और राज्य वित्त आयोग का कार्य क्या था?
उनका कार्य था स्थानीय संस्थाओं को कर राजस्व का बंटवारा करना और अनुदान की सिफारिश करना। तो आज का ये अंतिम प्रश्न था। आज हमने पंचायती राज व्यवस्था को कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें हम करेंगे नगरीय संस्थाएं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.